Namaskar Dosto, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज का वीडियो हमारा reverse forward star delta starter के control wiring के बारे में। दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने सीखे थे कि किस प्रकार से हम reverse forward star delta starter का power wiring करते हैं। उसमें मैंने आपको बहुत ही अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया था कि किस प्रकार से हम power wiring करते हैं, और तो उसी स्टार्टर का आज हम control wiring करना सीखेंगे। जो हमारा reverse forward star delta starter होती है उसमें हमें चार कॉन्टैक्टर का इस्तेमाल करना पड़ता है, ठीक है। इन्हीं कॉन्टैक्टर के द्वारा हम स्टार्टर को बनाते हैं। अब इसके साथ साथ हमें हमें कुछ और इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट का इस्तेमाल करना पड़ेगा control wiring करने के लिए। तो यहाँ पे हम क्या क्या इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट का इस्तेमाल करेंगे देख लीजिए। सबसे पहले तो हमें control wiring करना है, ठीक है। तो कंट्रोल पावर सप्लाई के लिए हम यहाँ पे एक एमसीबी का उपयोग करेंगे, ठीक है दोस्तों। उसके बाद हमारा जो मोटर होती है उसके प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पर हम एक ओवरलोड रिले का इस्तेमाल करेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पर हमारा जो मोटर होती है उसको बंद करने के लिए एक स्टॉप पुश बटन का इस्तेमाल करेंगे। और यहाँ पे हमें मोटर को फॉरवर्ड डायरेक्शन और रिवर्स डायरेक्शन दोनों डायरेक्शन में चलाना है, ठीक है। तो इसके लिए हमें यहाँ पे दो पुश बटन का उपयोग करना पड़ेगा, एक हमारा फॉरवर्ड पुश बटन होगा और दूसरा रिवर्स पुश बटन होगा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, जब हम मोटर को स्टार्ट करते हैं reverse forward star delta starter के द्वारा, तो सबसे पहले हम मोटर को स्टार कनेक्शन में स्टार्ट करते हैं, ठीक है। उसके कुछ समय बाद हम क्या करते हैं, स्टार कनेक्शन को हटा के डेल्टा कनेक्शन में कनेक्ट कर देते हैं, यानी कि मोटर के वाइंडिंग को डेल्टा कनेक्शन में कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है। अब ये जो चेंज ओवर है स्टार कनेक्शन से डेल्टा कनेक्शन में, उसको कंप्लीट कराने के लिए यहाँ पे हम एक टाइमर का उपयोग करते हैं। ये जो हमारा टाइमर होगा वो on delay timer होगा। दोस्तों, यदि आपको डिफरेंस नहीं मालूम on delay timer और ऑफ डिले टाइमर के बीच में, तो उसके लिए मैंने एक बहुत ही अच्छा वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया था कि on delay timer क्या है और ऑफ डिले टाइमर क्या है और उनका उपयोग हम कहाँ पे करते हैं। तो यदि आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, आप वहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमें इन्हीं सभी इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट का यूज़ करके हमें control wiring करना है। तो control wiring कैसे करेंगे देख लीजिए दोस्तों। देखिए जो हमारा एमसीबी होता है उसमें हमें सबसे पहले तो पावर सप्लाई लेके आना है। तो ये जो हमारा एमसीबी है इसमें हम फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई को कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो हमारा एमसीबी है इसके इस टर्मिनल पे हमने फेज सप्लाई को कनेक्ट किया है। तो इसके नीचे वाला टर्मिनल हमारा आउटगोइंग टर्मिनल हो जाएगी फेज सप्लाई का, ठीक है। तो इसी टर्मिनल से हमें क्या करना है, एक वायर को कनेक्ट करना है। और जो हमारा ओवरलोड रिले है इसका जो 95 और 96 नंबर का टर्मिनल होती है उस टर्मिनल पे हमें वायर को कनेक्ट करना है। तो यहाँ पे हम 96 नंबर टर्मिनल का यूज़ करेंगे। तो यहाँ से हम एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके 96 नंबर टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। अब देखिए, अब जो हमारा ओवरलोड रिले का 95 नंबर टर्मिनल है उस टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और जो हमारा स्टॉप पुश बटन है उसके साथ कनेक्ट कर देंगे। तो यहाँ से हमने वायर को कनेक्ट करके इसको कनेक्ट कर दिया। अब देखिए यहाँ पर हमने दो स्टार्ट पुश बटन का उपयोग किए हैं, एक फॉरवर्ड स्टार्ट पुश बटन और एक रिवर्स स्टार्ट पुश बटन, ठीक है।
तो हमें यहाँ पे दोनों पुश बटन का कनेक्शन करना है, तो इनको हम पैरेलल में कनेक्ट करेंगे। कैसे कनेक्ट करेंगे देख लीजिए। यहाँ पे आपको क्या करना है कि ये जो आपका स्टॉप पुश बटन है इसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करिएगा और इसको दो भागों में डिवाइड कर दीजिएगा, ठीक है। आपको क्या करना है, अब ये जो आपका स्टार्ट पुश बटन है उसको हम यहाँ से वायर को कनेक्ट करके पावर सप्लाई दे देंगे, यानी कि इनकमिंग पावर सप्लाई दे देंगे, ठीक है। इसी प्रकार से आपका जो रिवर्स पुश बटन है उसको भी इनकमिंग पावर सप्लाई दे देंगे। अब हमें क्या करना है कि ये जो हमारा स्टार्ट पुश बटन है इसको प्रेस करने के बाद हमारा कॉन्टैक्टर स्टार्ट होना चाहिए, ठीक है। ये पुश बटन हमने फॉरवर्ड के लिए इस्तेमाल किए हैं और ये वाला रिवर्स के लिए। तो जब हम फॉरवर्ड पुश बटन को प्रेस करें तो हमारा फॉरवर्ड कॉन्टैक्टर स्टार्ट होना चाहिए और रिवर्स पुश बटन को जब हम प्रेस करें तो रिवर्स कॉन्टैक्टर स्टार्ट होना चाहिए, ठीक है। तो हमें क्या करना है, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करना है और जो हमारा फॉरवर्ड कॉन्टैक्टर है इसके ए वन टर्मिनल के साथ कनेक्ट करना है, यानी कि यहाँ पर, ठीक है। तो हम यहाँ पे वायर को डायरेक्ट कनेक्ट नहीं करेंगे दोस्तों, याद रखिएगा। यहाँ पे आपको वायर सीधा ला के कनेक्ट नहीं करना है, आपको यहाँ पे एक इंटरलॉकिंग का इस्तेमाल करना है। क्या इंटरलॉकिंग इस्तेमाल करेंगे दोस्तों, देख लीजिए। दोस्तों जिस प्रकार से आप reverse forward starter में इंटरलॉकिंग करते हैं उसी प्रकार से आपको यहाँ पे भी इंटरलॉकिंग करना है, जिससे कि आपका फॉरवर्ड कॉन्टैक्टर और जो रिवर्स कॉन्टैक्टर है ये दोनों के दोनों एक साथ स्टार्ट ना हो। अगर ये दोनों कॉन्टैक्टर एक साथ स्टार्ट हो जाते हैं तो आपके स्टार्टर में एक शॉर्ट सर्किट हो जाएगा और उसके कारण से आपके सभी इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट जल जाएंगे। तो इसीलिए यहाँ पे हमें इंटरलॉकिंग करना है। तो इंटरलॉकिंग बहुत ही आसान तरीके से हो जाएगा, बस आप अच्छे से देख लीजिए। आपको क्या करना है, ये जो हमारा रिवर्स कॉन्टेक्टर है इसका एनसी कॉन्टैक्ट हम यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। और जो फॉरवर्ड कॉन्टेक्टर है इसको हम यहाँ पे लेके आ जाएंगे। हम क्या करेंगे, हमारा जो फॉरवर्ड पुश बटन है इसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और जो हमारा रिवर्स कॉन्टेक्टर का एनसी कॉन्टैक्ट है उसके एनसी कॉन्टैक्ट पे एक वायर को कनेक्ट कर देंगे यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद इसका जो आउटगोइंग टर्मिनल है उसमें से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो फॉरवर्ड कॉन्टैक्टर है उसके ए वन टर्मिनल के साथ कनेक्ट करना है। तो हम सिंपली यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसके ए वन टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा फॉरवर्ड का कनेक्शन कंप्लीट हो गया। अब हमें same to same reverse contactor के लिए भी करना है। आपको क्या करना है, ये जो हमारा रिवर्स पुश बटन है उसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करना है और इसको ले जाके फॉरवर्ड कॉन्टैक्टर का जो एन सी कॉन्टैक्ट है उसको इनकमिंग पावर सप्लाई दे देना है, ठीक है, कुछ इस प्रकार से। अब जो इसका आउटगोइंग टर्मिनल है उस टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करना है और इसको ले जाके हमारा जो रिवर्स कॉन्टेक्टर है इसके ए वन टर्मिनल पे कनेक्ट करना है। तो हम क्या करेंगे कि यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके इसको ले जाके हमारा जो ए वन टर्मिनल है यानी कि रिवर्स कॉन्टेक्टर का ए वन टर्मिनल उस पर कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे यदि हम पुश बटन को प्रेस करेंगे तो हमारा फॉरवर्ड कॉन्टेक्टर ऑन हो जाएगी और रिवर्स पुश बटन को प्रेस करने पे रिवर्स कॉन्टेक्टर ऑन हो जाएगी। लेकिन यदि हम इसको रिलीज कर देते हैं तो क्या होगा, कॉन्टेक्टर दोबारा ऑफ हो जाएगी। क्यों ऑफ हो जाएगी? क्योंकि यहाँ पर हमने कोई होल्डिंग सर्किट नहीं बनाए। तो इन दोनों कॉन्टेक्टर को होल्ड करके रखने के लिए यहाँ पे हम होल्डिंग सर्किट को भी बना देते हैं। दोस्तों फॉरवर्ड कॉन्टेक्टर को होल्ड कराने के लिए आप क्या करोगे, फॉरवर्ड कॉन्टेक्टर का जो एनओ कॉन्टैक्ट है उसका इस्तेमाल करना पड़ेगा, ठीक है।
इसी प्रकार से आपका जो रिवर्स कॉन्टैक्टर है उसको होल्ड कराने के लिए रिवर्स कॉन्टैक्टर का एनो कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमने फॉरवर्ड कॉन्टैक्टर का एनो कॉन्टैक्ट ले लिया और यहाँ पे रिवर्स कॉन्टैक्टर का एनो कॉन्टैक्ट ले लिया, ठीक है। अब आपको क्या करना है कि ये जो पुश बटन है इसके इनकमिंग टर्मिनल यानी कि यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके लेके जाएंगे और जो हमारा एनो कॉन्टैक्ट है उसको इनकमिंग पावर सप्लाई दे देंगे। उसके बाद ये जो आपका एनो कॉन्टैक्ट है इसका जो आउटगोइंग टर्मिनल है ये वाली, ठीक है, यहाँ से आप एक वायर कनेक्ट करिए और इसको ले जाके ए वन टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा होल्डिंग सर्किट बन गया फॉरवर्ड कॉन्टैक्टर के लिए। तो सेम टू सेम आप रिवर्स कॉन्टैक्टर के लिए भी कर दीजिएगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये जो हमारा रिवर्स पुश बटन है इसके इनकमिंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले आके रिवर्स कॉन्टैक्टर का एनो कॉन्टैक्ट जो है उसको इनकमिंग पावर सप्लाई दे देंगे, ठीक है। उसके बाद इसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और ए वन टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है दोस्तों। यदि आप यहाँ पर टाइमर और डेल्टा कॉन्टैक्टर और स्टार कॉन्टैक्टर का उपयोग नहीं करते तो ये आपका reverse forward starter का control wiring हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर हमने reverse forward starter का control wiring ही बनाया है। अब इसको आपको reverse forward star delta starter में कन्वर्ट करना है। तो कन्वर्ट करने के लिए यहाँ पर आपको एक टाइमर का इस्तेमाल करना है। तो सबसे पहले हम टाइमर का कनेक्शन करेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमारा जो टाइमर है उसमें पावर सप्लाई तब जाना चाहिए जब हम पुश बटन को प्रेस करें, चाहे तो हम फॉरवर्ड पुश बटन प्रेस करें या फिर रिवर्स पुश बटन को प्रेस करें, दोनों में से किसी भी पुश बटन को प्रेस करते हैं तो हमारा जो टाइमर है वो ऑन हो जाना चाहिए, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि ये जो हमारा फॉरवर्ड कॉन्टैक्टर है इसका एनो कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर हमने फॉरवर्ड कॉन्टैक्टर का एनो कॉन्टैक्ट ले लिए। अब इसको हमें इनकमिंग पावर सप्लाई देना है, तो हम यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले आके हमारा जो फॉरवर्ड कॉन्टैक्टर है उसके एनो कॉन्टैक्ट के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसका जो आउटगोइंग टर्मिनल है उसमें से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले आके हमारा जो टाइमर है उसके ए वन टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे, यानी कि इस टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है दोस्तों। तो हम यहाँ पे कनेक्शन कर देते हैं, ठीक है। अब देखिए, अब यदि हम इस फॉरवर्ड पुश बटन को प्रेस करते हैं तो क्या होगा, ये कॉन्टैक्टर के ऑन होते ही इस टाइमर में भी पावर सप्लाई चली जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पे हमें रिवर्स पुश बटन का भी कनेक्शन सेम टू सेम बनाना है। तो हम क्या करेंगे, ये जो हमारा रिवर्स कॉन्टैक्टर है उसका जो एनो कॉन्टैक्ट है उसका भी इस्तेमाल हम इसके पैरेलल में कर लेंगे, ठीक है। तो इसके कनेक्शन के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको इनकमिंग पावर सप्लाई दे देंगे। अब इसका जो आउटगोइंग टर्मिनल है वहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके इसको हम ए वन टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे, यानी कि इन दोनों एनो कॉन्टैक्ट को हमने पैरेलल में कनेक्ट कर दिया। यहाँ पर हमने इन दोनों एनो कॉन्टैक्ट को पैरेलल में इसलिए कनेक्ट किए हैं जिससे कि इन दोनों एनो कॉन्टैक्ट में से कोई भी एक एनो कॉन्टैक्ट एनसी बनता है तो क्या होगा, पावर सप्लाई आगे फ्लो होके हमारा जो टाइमर है उसमें चली जाएगी और जो हमारा टाइमर है वो ऑन हो जाएगी, ठीक है दोस्तों।
अब देखिए दोस्तों, ये जो हमारा टाइमर है इसका जो कॉमन टर्मिनल है यानी कि 25 नंबर का टर्मिनल, उस टर्मिनल पे हमें एक वायर को लूप करके यहाँ पे कनेक्ट करना है, यानी कि ए वन टर्मिनल से एक वायर को लूप करके 25 नंबर टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देना है। अब इसका जो N O N C contact है उसका इस्तेमाल हम स्टार कॉन्टैक्टर और डेल्टा कॉन्टैक्टर के लिए करेंगे। ठीक है दोस्तों। दोस्तों एक चीज़ याद रखिएगा कि टाइमर का कॉमन टर्मिनल 25 या फिर 15 नंबर टर्मिनल होता है। ठीक है, और आपका जो टाइमर होता है उसका जो एनओ कॉन्टैक्ट होता है वो हमारा 28 नंबर टर्मिनल या फिर 18 नंबर टर्मिनल होता है। ठीक है, और जो एनसी कॉन्टैक्ट होता है वो 16 नंबर टर्मिनल या फिर 26 नंबर टर्मिनल होती है। ठीक है दोस्तों, अब देखिए आपका जो टाइमर है उसका एनसी कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल स्टार कनेक्शन के लिए करना है और एनओ कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल हम डेल्टा कॉन्टैक्टर के लिए करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे आप सीधे ही पावर सप्लाई को ले जाके स्टार और डेल्टा कंडक्टर में नहीं देना है, आपको यहाँ पे भी एक इंटरलॉकिंग का इस्तेमाल करना है। क्या इंटरलॉकिंग इस्तेमाल करेंगे दोस्तों, देख लीजिए। यहाँ पे जो आपका स्टार और डेल्टा कॉन्टेक्टर है उनको आपस में इंटरलॉक करना है, जिससे कि दोनों कॉन्टेक्टर एक साथ स्टार्ट ना हो। ठीक है, तो इंटरलॉकिंग कैसे करेंगे देख लीजिए। यहाँ पे भी आपको सेम करना है, जिस प्रकार से हमने रिवर्स और फॉरवर्ड कॉन्टेक्टर को इंटरलॉक किए थे सेम टू सेम यहाँ पे भी हम करेंगे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो हमारा स्टार कॉन्टेक्टर है उसका एनसी कॉन्टैक्ट को हम डेल्टा कॉन्टेक्टर के सीरीज में कनेक्ट करेंगे और जो हमारा डेल्टा कॉन्टेक्टर है इसका एनसी कॉन्टैक्ट को स्टार कॉन्टेक्टर के सीरीज में कनेक्ट करेंगे। ठीक है दोस्तों। दोस्तों यदि आप इस वीडियो का Pdf file download करना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल का मेंबरशिप को ज्वाइन करके उस Pdf file को डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए दोस्तों, ये जो हमारा स्टार कॉन्ट्रैक्टर है इसका वायरिंग कर देते हैं। ठीक है, तो इसके वायरिंग करने के लिए हम क्या करेंगे, हमारा जो टाइमर है इसका एनसी कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, एनसी कॉन्टैक्ट हमारा 26 नंबर का टर्मिनल है। ठीक है, तो यहाँ से हम एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके हमारा जो डेल्टा कॉन्टैक्टर का एनसी कॉन्टैक्ट है उसको इनकमिंग पावर सप्लाई दे देंगे। अब इसका जो आउटगोइंग टर्मिनल है वहाँ से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और स्टार कॉन्टैक्टर के ए वन टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। ठीक है, अब देखिए, अब जो टाइमर का एनओ कॉन्टैक्ट है यानी कि 28 नंबर का टर्मिनल, उस टर्मिनल से आप एक वायर को कनेक्ट करिए और वहाँ से ले जाके आपका जो स्टार कॉन्टैक्टर का एनसी कॉन्टैक्ट है उसको इनकमिंग पावर सप्लाई दे दीजिए। अब आपको क्या करना है कि जो आपका एनसी कॉन्टैक्ट है उसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करिए और डेल्टा कॉन्टैक्टर को ए वन टर्मिनल पे पावर सप्लाई दे दीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा जो फेज सप्लाई का कनेक्शन था वो कंप्लीट हो गया। अब हमें केवल न्यूट्रल सप्लाई का कनेक्शन करना है। तो आपको क्या करना है कि ये जो आपका फॉरवर्ड कॉन्टेक्टर है इसका जो ए टू टर्मिनल है उस टर्मिनल पे न्यूट्रल सप्लाई देना है। तो हम यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके हमारा जो फॉरवर्ड कॉन्टेक्टर है उसको ए टू टर्मिनल पे पावर सप्लाई को दे देंगे। ठीक है, यानी कि न्यूट्रल सप्लाई को दे देंगे। इसी प्रकार से हमारा जो रिवर्स कॉन्टेक्टर है, टाइमर है और जो स्टार और डेल्टा कॉन्टेक्टर है इनको भी न्यूट्रल सप्लाई देना है। तो हम सिंपली यहाँ से वायर को लूप करके ए टू टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। ठीक है दोस्तों, एक चीज़ याद रखिएगा, जो हमारा टाइमर होता है उसमें भी ए वन और ए टू टर्मिनल होती है। ए वन टर्मिनल पे हमें फेज सप्लाई देना पड़ता है और ए टू टर्मिनल पे न्यूट्रल सप्लाई देना पड़ता है। दोस्तों तो कुछ इस प्रकार से हम reverse forward star delta starter का control wiring करते हैं।
देखिए, ये हमारा जो स्टार्टर है वो कैसे वर्क करता है उसके बारे में आपको थोड़ा सा मैं बता देता हूँ। देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको यदि स्टार्टर को स्टार्ट करना है तो सबसे पहले तो आपका जो एमसीबी है उसको ऑन करना पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन है कि आपको मोटर को फॉरवर्ड डायरेक्शन में चलाना है कि रिवर्स डायरेक्शन में चलाना है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं कि फॉरवर्ड पुश बटन को प्रेस करते हैं। दोस्तों, जैसे ही हम फॉरवर्ड पुश बटन को प्रेस करते हैं तो क्या होगा, हमारा फॉरवर्ड कॉन्टैक्टर, टाइमर और स्टार्ट कॉन्टैक्टर ऑन हो जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे ये तीनों इक्विपमेंट ऑन होंगे, ठीक है दोस्तों। अब क्या होगा, टाइमर में पावर सप्लाई आ गई है। टाइमर में जैसे ही पावर सप्लाई आती है तो उसका काउंटडाउन स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। अब टाइमर के काउंटडाउन कंप्लीट होने पे क्या होगा, स्टार्ट कॉन्टैक्टर को ऑफ कर देगा और डेल्टा कॉन्टैक्टर को ऑन कर देता है, ठीक है, जिससे कि हमारा जो मोटर है वो डेल्टा कनेक्शन में रन करने लगता है, ठीक है दोस्तों। Same to same reverse contactor को पुश करने पे भी काम आती है। जैसे ही आप रिवर्स पुश बटन को प्रेस करोगे तो आपका रिवर्स कॉन्टैक्टर ऑन होगी और टाइमर ऑन होगा और स्टार्ट कॉन्टैक्टर ऑन होती है, ठीक है। अब क्या होगा, टाइमर का काउंटडाउन स्टार्ट हो गया और टाइमर के काउंटडाउन कंप्लीट होने पे डेल्टा कॉन्टैक्टर ऑन हो जाती है और स्टार्ट कॉन्टैक्टर ऑफ हो जाती है। दोस्तों, यदि आप चाहते हो कि मैं इसका जो कंट्रोलिंग है उसको अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करूं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिएगा, तो मैं आपके लिए एक अलग से वीडियो बना दूंगा जिसमें मैं आपको अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करूंगा कि ये जो हमारा control wiring है वो कैसे वर्क करता है। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों, यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो पर लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।